जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, नवरात्रि के शनिवार के दिन अगर आप सिर्फ काले तिल और काली मिर्च का ये उपाय कर लेते हैं तो जीवन में चल रही सभी परेशानियां, कैसा भी आपके ऊपर नज़र दोष है, किसी तरह का बंधन है या घर में वास्तु दोष हो रहा है, यानी जिस भी कार्य में आपके बाधा आ रही है वो अवश्य ही दूर होगी। शनि से संबंधित जो भी आपके ऊपर ग्रह दोष चल रहे हैं या किसी तरह का ग्रह दोष आपकी कुंडली में बना हुआ है, इस दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो भगवान शंकर की कृपा से आपका वो बंधन अवश्य ही दूर होगा, क्योंकि भगवान शंकर देवों के देव महादेव है, महाकाल कहलाते हैं। सभी तांत्रिक शक्तियां इनके अधीन मानी जाती हैं। और नवरात्रि के अगर शनिवार के दिन आप इस उपाय को करते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो इच्छा है वो बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, ये उपाय तो बहुत ही सरल है, लेकिन आपको उसी विधि से करना है जिस विधि से हम आपको बताने जा रहे हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आपको शनिवार के दिन देखिए काले तिल लेने हैं, आपको 11 काले तिल लेने हैं और एक लोटा जल लेना है। जल में आपको वो 11 दाने काले तिल के डालने हैं, लेकिन आपको डालने से पहले इस मंत्र का जाप करना है। माँ भगवती के नवार्ण मंत्र का जाप करना है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय, इस मंत्र का 11 बार जाप करें। उसके बाद इन काले तिलों को आपको उस लोटे में डाल देना है और इसको लेकर आपको पीपल पर जल चढ़ाना है। दोस्तों, आपको सायकाल से पहले ही ये उपाय कर लेना है। आपको इस जल को मतलब पीपल की जड़ में मतलब समर्पित करना है। पीपल में देखिए माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास माना गया है। और शनिवार के दिन जब आप ये जल समर्पित कर रहे हैं उसके बाद पीपल को दोनों हाथों से स्पर्श करके अपनी मनोकामना बोलनी है। दोस्तों, एक तो आपको ये उपाय करना है और सायकाल के समय आपको एक लाल बाती का, यानी आप एक कलावा ले लें, उसकी बत्ती बना लें और आपको एक दीपक तैयार करना है। और उस दीपक में भी आप 5 या 11 दाने काले तिल के दीपक में डाल दें और सायकाल के समय पीपल वृक्ष के नीचे इस दीपक को जला दें। दोस्तों, ऐसा करने से आपकी कुंडली में किसी तरह का भी अगर ग्रह दोष है, शनि से संबंधित जो भी परेशानियां आ रही हैं वो अवश्य ही दूर होती हैं।
तीसरा उपाय है दोस्तों, इस उपाय को आप मतलब सुबह से शाम तक कभी भी कर सकते हैं। आपको देखिए थोड़े से काले तिल लेने हैं, आप 11 या 5 की संख्या में काले तिल ले सकते हैं। इनको अच्छे से आपको सिलवट्टे पर पीस लेना है और इसका पाउडर बना लेना है। दोस्तों ये सामग्री बहुत कम है तो मिक्सी में तो पिसेगा नहीं, तो आप सिलवट्टे पे इसका अच्छे से पाउडर बना लेना है। और आपको एक लोटे में थोड़ा सा कच्चा दूध डालकर, जल डालकर और थोड़ा सा मीठा डालकर इन दोनों वस्तु को लेकर आपको शिव मंदिर में जाना है। सबसे पहले शिवलिंग पर आपको जल समर्पित करना है, जो आप दूध वाला जल लेके गए हैं। शनिश्चर महादेव का ध्यान करके या शनिश्चर महादेव का नाम लेते हुए आपको वो जल शिवलिंग पर समर्पित करना है। और जो काले तिलों का जो आप पाउडर लेके गए हैं उसको आपको थोड़ा सा मतलब पानी से भिगो लेना है, एक तरह से उसका पेस्ट बना लें और शिवलिंग पर आपको उसका लेपन करना है। इस उपाय को करते समय शनिश्चर महादेव का मतलब जाप करते रहना है। शनि से संबंधित जो भी परेशानी आपके जीवन में चल रही है वो तो निश्चित ही दूर होंगी और जो और अपनी मनोकामना भी अवश्य बोले। शनिदेव के आराध्य कहलाते हैं महादेव और भगवान शंकर का इस तरह से लेपन करने से भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं, शनिदेव बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं। जीवन में किसी तरह का भी बंधन है, नजर दोष है तो वो अवश्य ही दूर होगा। साथ ही दोस्तों जब लेपन करें उस समय पर अपनी मनोकामना भी अवश्य बोलें। दोस्तों आखिरी उपाय है, आपको देखिए किसी भी समय पर इस उपाय को कर सकते हैं। अगर सायकाल के समय करें तो सबसे ही श्रेष्ठ है, यानी सूर्यास्त हो जाए उसके बाद आपको करना है। आपको 5 काली मिर्च के दाने लेने हैं और उसको अपने सीधे हाथ में रखकर अपने पूरे घर में आपको उसे घुमा लेना है। जितने भी कमरे हैं, बाथरूम को छोड़ दें, बाकी सब जगह आपको उन काली मिर्च को लेकर घुमा लेना है। और अगर आप मंदिर जा सकते हैं तो शिव मंदिर में जाएं और वहां पर आपको एक दीपक में मिट्टी का दीपक ले लें, उसमें कपूर ले लें, कपूर के अंदर आपको काली मिर्च डाल देने हैं और शिव मंदिर में ही उन मतलब काली मिर्चों को आपको जला देना है। अगर आप किसी वजह से देखिए शिव मंदिर नहीं जा पाते हैं तो अपने घर के बाहर आपको इस काली मिर्च को मतलब कपूर में रखकर जला देना है। दोस्तों कोशिश करें अगर आप शिव मंदिर में जाकर कर सके तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आप अपने घर के मेन दरवाजे के बाहर मतलब घर से बाहर ही आपको जला देना है। ऐसा करने से आपके घर में जितने भी मतलब नेगेटिविटी है, जितने भी वास्तु दोष है या किसी तरह का बंधन है, किसी भी तरह की हारी बीमारी अगर आपके घर में लगी रहती है तो देखना इस उपाय को करने मात्र से आपके घर से सभी परेशानियां दूर होंगी। जिस भी कार्य में आपके बाधा आ रही है वो अवश्य ही दूर होगा और आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, शनिवार के दिन इस उपाय को अवश्य करें, क्योंकि नवरात्रि के बहुत ही पावन और शुभ दिन चल रहे हैं और भगवान शंकर का और माता पार्वती का ध्यान करके अगर आप ये उपाय करते हैं, उनका पूजन करते हैं, तो निश्चित ही आपकी सभी परेशानियां दूर होंगी और आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, जिन भी भाई बहनों को देखे संतान सुख नहीं मिल पा रहा या पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आप इस उपाय को जरूर करें, क्योंकि कई बारी ग्रह दोष के कारण या किसी तरह का मतलब तंत्र मंत्र या किसी तरह का अगर आपका पैर किसी चीज़ पे पड़ जाता है तब भी एक बंधन बन जाता है जिसकी वजह से आपको संतान सुख नहीं मिलता है। तो आप ये उपाय अवश्य करें, देखना निश्चित ही आपको संतान सुख मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।